दोस्तों, इस वीडियो में आज हम बात करेंगे UPI से पेमेंट करने के बारे में। RBI लाया नया प्रस्ताव कि UPI से पेमेंट करने पर आपको देना पड़ेगा चार्ज। दोस्तों, अगर आप हर पेमेंट के लिए UPI का प्रयोग करते हैं तो सावधान। RBI नया प्रस्ताव लेकर आया है जिसके अनुसार केंद्रीय बैंक UPI पद्धति का उपयोग करके पैसे के हर लेन देन के लिए शुल्क वसूलने पर विचार कर रहा है। UPI यानी यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस भारत में हिट रहा है। कार्ड पेमेंट के विकल्प और डिजिटल पेमेंट के लिए एक अन्य विकल्प के रूप में लॉन्च किया गया UPI अब भारत के बाहर भी उपलब्ध है। पेमेंट्स प्रोसेस तेजी से निपटाने के कारण इसे तेजी से सफलता मिली और इसके सफल होने का एक कारण ये भी है कि इसके लिए यूजर को कोई शुल्क नहीं देना पड़ता। लेकिन जल्दी ही ये नियम बदल सकता है। दरअसल भारतीय रिजर्व बैंक यानी RBI अब UPI payments पर शुल्क वसूलने का विचार कर रही है। अगर आप भी हर पेमेंट के लिए UPI का यूज़ करते हैं तो आइए जानते हैं कि RBI का क्या नया प्लान है। Discussion paper on charge in payment system title से RBI का नया प्रस्ताव बताता है कि केंद्रीय बैंक UPI पद्धति का उपयोग करके पैसे के हर लेन देन के लिए शुल्क वसूलने पर विचार कर रहा है। इसका उद्देश्य UPI बुनियादी ढांचे के निवेश और संचालन की लागत की वसूली की संभावना की जांच करना है। RBI ने नोट किया कि UPI का उपयोग करके फंड ट्रांसफर IMPS यानी तत्काल पेमेंट सेवा की तरह है, इसलिए यकीनन UPI को फंड ट्रांसफर के लिए IMPS के समान शुल्क देना चाहिए। RBI ने सुझाव दिया कि UPI payment पर अलग अलग राशि के ब्रैकेट के आधार पर एक टीयर चार्ज लगाया जा सकता है। केंद्रीय बैंक के अनुसार UPI एक फंड ट्रांसफर सिस्टम है जो फंड के रियल टाइम मूवमेंट को सक्षम बनाता है। एक मर्चेंट पेमेंट सिस्टम के रूप में ये कार्ड के लिए T+N चक्र के विपरीत रियल टाइम में फंड सेटलमेंट की सुविधा प्रदान करता है। भाग लेने वाले बैंकों के बीच ये समझौता एक आस्थगित नेट बेसिस पर किया जाता है जिसके लिए PSO की आवश्यकता होती है। दूसरे शब्दों में बैंकों को निपटान जोखिम से निपटने के लिए PSO की सुविधा के लिए पर्याप्त सिस्टम स्थापित करने की आवश्यकता है। इसलिए ये बैंकों के बहुत सारे निवेश और संसाधनों का उपयोग करता है जिससे अतिरिक्त लागतें आती हैं। RBI इसे ग्राहकों से वसूल करना चाहता है। RBI ने कहा कि पेमेंट सिस्टम सहित किसी भी आर्थिक गतिविधि में मुफ्त सेवा के लिए कोई औचित्य प्रतीत नहीं होता है जब तक कि जनता की भलाई और राष्ट्र के कल्याण के लिए बुनियादी ढांचे के समर्पण का कोई तत्व ना हो। डेबिट कार्ड लेन देन पर भी शुल्क लेना चाहता है RBI, लेकिन उन लागतों को कौन वहन करेगा ये RBI paper के माध्यम से जानना चाहता है। अप्रत्यक्ष रूप से संकेत देता है कि सभी को लागत वहन करनी चाहिए। RBI ने अपने पेपर में कहा, लेकिन इस तरह के बुनियादी ढांचे की स्थापना और संचालन की लागत किसे वहन करनी चाहिए, ये एक महत्वपूर्ण मुद्दा है। चूंकि पेपर पूरे पेमेंट सिस्टम की स्थापना पर खर्च की गई लागत की वसूली के बारे में बात करता है, RBI debit card लेन देन पर भी एक निश्चित शुल्क लेना चाहता है जो वर्तमान में मुफ्त है। तो दोस्तों, ये थी एक जानकारी RBI के नियम के बारे में जो आप हम सभी पर लागू होने वाली है और UPI से पेमेंट करने पर हमें चार्ज देना होगा। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। धन्यवाद।